हेलो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम कक्षा चार पाँच के गणित की कार्यपुस्तिका में कार्यपत्रक 45 हल करेंगे 45 का। बाकी के कार्यपत्रकों के हल से संबंधित वीडियो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए, अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। तो कार्यपत्रक 45 में दक्षता है तीन अंकों तक की संख्याओं के विस्तारित रूप की समझ बना पाना, यानी तीन अंक तक की, तीन अंकों की जो संख्याएं हैं, तीन अंकों तक की, मतलब उसमें एक अंक की आ जाएगी, दो अंक की भी आ जाएंगी और तीन अंक की भी आ जाएगी। तो तीन अंकों तक की संख्याओं का विस्तारित रूप है वो इसमें समझेंगे। पहला सवाल है, नीचे दिए गए रिक्त स्थानों को भरिए। अब इसमें देखो ये दे रखे हैं गट्ठर, बंडल और तीलियाँ। इसमें दे रखा पांच गट्ठर, देखो एक दो तीन चार पाँच, पांच गट्ठर हैं, ये सौ सौ के हैं। पांच गट्ठर प्लस दो बंडल, दस दस के दो बंडल हैं, प्लस तीन तीलियाँ हैं। तो पांच गट्ठर पाँच सौ जोड़ दो बंडल दस दस के तो बीस हो गए, दो हैं तो प्लस तीन तीलियाँ पाँच सौ और बीस और तीन, पाँच सौ तेईस, ऐसे करना है। अगला है गट्ठर कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो यहाँ लिखेंगे सात गट्ठर प्लस बंडल नहीं है इसमें, जीरो बंडल प्लस एक दो तीन चार पाँच छः, छः तीलियाँ, तो सात गट्ठर हैं, सात सौ हो गए। बंडल है नहीं, जीरो, छः तीलियाँ हैं, तो सात सौ और छः, सात सौ छः। ऐसे ही अगला है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ गट्ठर, एक बंडल प्लस दो तीलियाँ, दो तीलियाँ, आठ गट्ठर के आठ सौ प्लस एक बंडल का दस जोड़ दो तीलियाँ, तो आठ सौ और दस, आठ सौ दस और दो बारह, आठ सौ बारह। अगला है एक दो तीन चार पाँच छः, छः गट्ठर जोड़ एक दो तीन, तीन बंडल जोड़ एक तीली। छः गट्ठर के छः सौ, सौ का है गट्ठर तो छः गट्ठर के छः सौ जोड़ तीन मंडल हैं दस दस के तीस जोड़ एक, तो छः सौ और तीस छः सौ तीस और एक इकतीस, छः सौ इकतीस।